मूंग दाल की मंगोडी प्रणस क्या करना है आ आई मैं आपको दिखा देती हूं बहुत ही बडिया मसाले दार मंगोडी वडिया भी बोलते हैं इसको मूंग दाल की वड़ी आप कैसे घर में लगा सकते हैं रेसिपी देख लेते हैं तो वड़ी लगाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमने मूंग डाल ली है मैं यहाँ पर छिलके वाली मूंग डाल से वड़ी बनाऊंगी आप चाहें तो बिना छिलके वाली डाल भी ले सकते हैं मैंने यहाँ पर दो कप छिलके वाली डाल ली है क्योंकि मैं अक्सर से जब यह मेरे घर में मौंकी दाल की वड़ी बनती है, तो हम लोग छिलके वाली दाल से ही बनते हैं, तो यह दाल मेरे पस पड़ी उए थी, तो सबसे पहले इस दाल को मैं अच्छे से वाश करूँगी, एक से दो बार वाश करूँगी और उसके बाद में, मैं इसको भिगोने के लिए रखूंगी लगबग 5-6 गंटे तो ये देखिए आप चाहें तो ये बिना चिलके वाली मूंग की डाल होती है जो वो भी ले सकते हैं उससे भी आप बना सकते हैं ये स्किललेस मूंग डाल है तो इसको आप डारेटली 5-6 गंटे भिगो लीजिए उसके बाद मैं पीस कर इससे भी मंगोडी दी जा सकती है फिलाल तो ये देखिए चिलके वाली मूंग डाल है आप देख रहे नीचे तो उसको मैं अच्छे से वाश करने के बाद मैं उसको सोक करूँगी तो इसको मैं पानी डाल कर पहले वाश करूँगी और उसके बाद में सोक होने के लिए रखूँगी तो ये देखिए भीगने के बाद में कुछ इस तरह से लगेगी इसके छिलके अलग होने लगेंगे ये देखिए ये इस तरह से फूल जाएगी जब ये इस तरह से फूल जाए तो उसके बाद में इसको हातों की बीच में रगड कर दोनों हाथों से रगड़ कर हम इसके छिलकों को अलग करेंगे यह देखिए तो आप चाहें तो मूंकी डाल की वड़ी को इस तरह से छिलके वाली मूंक डाल से भी बना सकते हैं या फिर आप स्केललेस मूंक डाल आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगी उससे भी बनाया जा सकता है तो जो भी आपके पास अवेलिबिल हो आप वो ले ले इसलिए मैंने आपको पूरी रेसिपी दिखाई है यह देखिए इस तरह से अगर आप करेंगे आप देख सकते हैं उपर आपको जो हरा हरा देख रहा है वो मुंकी दाल के छिलके हैं तो इस तरह से ऊपर आ जाएंगे तो छिलकों को आप अलग कर सकते हैं और नीचे आपको मुंकी दाल मिल जाएगी तो दाल को हम अलग निकाल लेंगे और सारे छिलके अलग कर देंगे तो ये देखिए आप आपको चाहिए होगी एक परांत परांत ले सकते हैं कोई बड़ी सी थारी ले सकते हैं या फिर कोई पॉलेथिल ले सकते हैं उसको अच्छे से आपको ग्रीस करना है तो जिस भी चीज पर आप देना चाहते हो मंगोडी जिस पर लगाना चाहते हो उस सर दालनी में डालकर रख दिया था ताकि पानी इसका पूरी तरीके से निकल जाए अब इसमें देखिए हम यहां पर कुछ चीजें और एट करेंगे इससे हमारी मंगोडिया बहुत मसालेदार बनेंगी तो यहां पर तीन इंच अद्रक का तुकड़ा आप देख सकते हैं चार स किसी का जार ले लिया है आप ग्रांडिंग जार ले ले और उसमें दाल को एट कर दे ध्यान रखे बिलकुल भी पानी नहीं होना चाहिए बिना पानी के ही हमें दाल को पीसना है जितना आप ड्राइए पीसेंगे दाल को अच्छा रहेएगा दाल अगर गीली हो जाएगी हमारी वड़ियां अच्छी नहीं बनेगी और उसे सूखने में भी बहुत जादा टाइम लगेगा अब ये देखिए लाल मिर्चों को हम एट कर रहे हैं लाल मिर्चे डालने से एक तो कलर बहुत अच्छा आता है वड़ी का साथ ही जो वड़ियां है वो जल्दी खराब नही होती तो उसमें कीडे नहीं लगते हैं इसी वजए से मैंने लाल मिर्च एट किया हरा हरी मिर्च हमें नहीं एट करनी है वरना वड़ियों का कलर थोड़ा हरा हो जाएगा इसलिए इसमें हरी मिर्च ना एट करें अब देखिए इसमें अद्रक के भी हमने छोटे तुकड़ चाहें तो अभी एड़ करें या फिर दाल पीसने के बाद भी मिलाई जा सकती है इसको हमें ये देखिए बिल्कुल बारीक पीस लेना है तो पल्स करते हुए मैंने इसको पीस लिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल बहुत अच्छे से पिस चुकी है तो मैं आपको पिसकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है इससे हम मूंग दाल की वड़ी लगाएंगे तो ये देखिए फ्रेंग्स यहाँ पर मैंने दाल को ग्राइंडर जार से निकाल कर एक कटोरे में निकाल लिया है अब ये जो दाल आप देख रहे हैं इससे हमें मूंग दाल की वड़ी तो आप चाहें तो हातों से भी लगा सकते हैं वड़ीों को या फिर आप एक कोन बना सकते हैं कोई भी पॉलिथिन ले ले और उससे आप इस तरह से कोन बना सकते हैं कोन की हेल्प से भी बहुत ही बड़ी लगकर रेडी होती हैं तो मैं आपको सिखा दूँगी किस तरह से आप कोन घर में बना सकते हैं, सबसे अच्छा वा सबसे फास्टेस्ट मेथड है, सबसे तेज तरीका है ये वड़ियां लगाने का, किस तरह से आप फटा फट वड़ी लगा सकते हैं, इस कोन की हल्प से तो आप सीख लीजेगा, बिल्कुल लास्ट में वीडियो के एंड में आप देख सकते हैं, देख पाएंगे, किस तरह से आप ये कोन घर में बना सकते हैं, तो मैंने सोचा, क्यूं न पूरी रेसिपी आपको दिखाई जाए, कि घर में कोन भी चैसे बना सकते हैं, तो आप इस वीडियो को बिल्कुल लास्त तक देखे, मैंने कोन बनाना भी फिलाल तो देखिए मैंने यहां पर दाल को भर लिया इसके अंदर और इसका जो छेद है कौन का वो मैंने इतना रखा है बहुत बड़ा ना रखे इस तरह से वड़िया लगा पाएं आप तो मैं आप यह आपको सिर्फ टेस्ट करके दिखा रही हूं यह टेस्ट के लिए मैं मूख दाल की वड़ी तो स्टील की यहां पर थाली ले सकते हैं आप परांत ले सकते हैं पॉलिथेन ले सकते हैं किसी में भी लगाई जा सकती है तो ये देखें बहुत जल्दी जल्दी आप इसको उन से लगा पाएंगे मूंग दाल की वड़ी फटाफट लगा कर आप इसको फटाफट सूखने के लिए रग दे तो एक दिन के अंदर ये सूख भी जाती है पहले दिन सूखने में इसको टाइम लगता है और दूसरे दिन आप इसको दो घंटे की धूप लगा दे तो गर्मियों की धूप में ये बहुत जल्दी बनती है तो देड़ दिन में ही आपकी मूंग डाल की वड़ी इस तरह से लगकर रेडी मिल जाएगी और जैसा मैंने आपको बताया अगर आप ये कोन नहीं बनाना चाते हैं तो हाथों से भी इस तरह से लगाई जा सकती है थोड़ा थोड़ा मिक्षेर हाथों पर लेते जाएं और ये देखिए थोड़ी सी चोच बनाते हुए आप यहाँ पर बड़ियों को लगा कर रेडी कर पाएं बहुत डीटेल में मैं आपको ये रेसिपी दे रही हूं फ्रेंड्स आपको पूरे यूट्यूब पर ये रेसिपी इस तरह से इतनी लीटेल में नहीं मिलेगी तो आप इस तरह से मूंग दल की वड़ी को लगा कर जरूर देखें ये दिखिए वापस से मैं कौन से लगा रही हूं आप इसको सूखने के बाद में बहुत आराम से इस तरह से तोड़कर अलग कर पाएंगे तो ये देखिए आप इसको नेक्स दे मैं दो घंटे की धूप दिखाऊंगी और ये बिलकुल सूख कर आपको रेडी मिल जाएगी तो ये देखिए छोटी थाली में भी हमने इसको इस तरह से लगाया था तो ये भी आप देख सकते हैं ये देखिए ये कुछ इस तरह से रहती है जहाँ पर आपने चिकने नहीं लगाई होगी तो वहाँ पर ये कसकर चिपक जाएगी सिर्फ ये ही डिफ्रेंस होता है चिकने लगाने का और ना लगा पाने का तो ये देखिए मूंग दाल की वड़ी को हम दो गंटे की धूप अगले दिन ओल लगाएंगे और बस ये बिलकुल सूख कर रेडी हो जाएगी और उसके बाद में इसको स्टोर करके हम रख देंगे बंद करके डिब्बे में रख देंगे तो ये देखिए यहाँ पर मैं दूसरी दिन की धूप लगा रही हूँ सारी मंगोडी को मैंने एक जके कर लिया है और एक दलिया में रख दिया है आप इसको किसी कपड़े पर भी सुखा सकते हैं सूती कपड़े पर डाल दें तब भी ये सूख जाएगी तो फ्रेंट्स मैं आपको एक बहुत अच्छी टिप भी दे रही हूँ कैसे आप पीली पीली बिलकुल मंगोडी लगा सकते हैं फ्रेंट्स क्या होता है कि आप जब दाल को भीगोते हैं तो बहुत सारे लोग रात को ही दाल को भीगो देते हैं और सुबह इससे मंगोडी करेंगे अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी जो मंगोडीयां है उनका इसके बिलकुल फार नहीं आप ऐसके जब Tä सूब है दाला को भिगोगं और सुबह भायं मैं एक तकुल सुबधे गया कि अचा कि ये जैसा मैंने आपको बताया था वीडियो के लास में मैं आपको कि यह लिए मैंने एक polythen लिए है इसको इस तरह से फोल्ड कर लीजए ए देखिए नहीं कि को शेप में इसको आप इस तरह से फोल्ड कर दें और उसके बाद में इस पर सैलो टेप लगा ना है वैसे तो बहुत सारे लोगों को कौन बनाना आता ही होगा पर मैंने सुचा क्यों न उन लोगों के लिए कौन बना कर दिखा दिया जाए जिन लोगों को नहीं आता है तो आप देख ले और अगर आप नहीं देखना चाहते हैं आप वीडियो को skip कर सकते हैं ये देखिए फोल्ड कर दिया है हमने और इस तरह से tape लगा दें ताकि दाल बाहर ना आए तो कोन अच्छे से बनाए ये देखिए इस तरह से चिपका दें इस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं अंदर से भी हमें tape लगाना है तो ये देखिए कोन को खोल कर अंदर से भी इस तरह से सेलू tape लगा दें अगर आप अंदर tape नहीं लगाएंगी तो जब आप धाल भरेंगे इसके अंदर तो जो दाल है वो इसकी layers में बीच में चली जाएगी और जब आप इससे मंगोडी लगाएंगी तो आपको बहुत पर अब इसको थोड़ा सा काट लें शुरुवात में आप कम काटे इस बात का ध्यान रखें कूपि अगर ज्यादा मोटा हो जाएगा तो उसको छोटा करने में आपको दिक्कत होगी पर अगर आप छोटा चेद बनाएंगे अगर आप इसको कम काटेंगे और उसके बाद में निकाल कर देख लें तो मोटा तो आप उसको कभी भी कर सकते हैं तो मुझे अंदाज है इसलिए मैंने इसको एक बार में काट लिया है तो फ्रेंट्स कोन हमारा बनकर बुलकुल रेडी है आप भी घर में इससे फटाफट मंगोडी लगाईए और नहीं तो फिर हातों से लगा सकते हैं कैसी लगी आपको मेरी ये मुंग दाल की बड़ी की रेसेपी लिखकर जरूर बताईएगा मुझे पूरी उम्मीद है आपको मेरी ये रेसेपी जरूर पसंद आएगी अगर आपको ये रेसेपी अच्छी लग रही है तो प्लीज जल्दी से लाइक का बटन दावाईए कॉमेंट करके बताईए और शेयर कीजिए मेरी इस रेसेपी को थेंक्यू सो मच बाई